CTET अध्यापक पात्रता परीक्षा में अगर आगामी परीक्षा में शामिल होने जा रहे हैं तो बाल विकास के तीस प्रश्न आप परखिए अपने को और जांचिएगा कि ये बाल विकास का सेक्टर हमारा कितना मजबूत है। तो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, this is Dheeraj Dwivedi from Guruji world. आप सभी भविष्य के भावी टीचरों का हार्दिक स्वागत है, तहे दिल से अभिनंदन है। आशा करते हैं आप अच्छे होंगे, आपका परिवार बेहद उम्दा अच्छा होगा। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। ये तीस प्रश्न जो है बहुत तेज़ी से देखेंगे। अब की बार CTET पर तो अध्यापक के लिए सबसे बेस्ट आपका प्लेटफॉर्म सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपने हमें दिया है प्लेटफॉर्म और आपका ही ये प्लेटफॉर्म है, आपने भरोसा दिया है हमें। चलते हैं, पहला क्वेश्चन लेते हैं। तीस प्रश्नों का ये टेस्ट आपके लिए काफ़ी कारगर साबित होगा। तो देखिएगा, पहला जो है कि किशोरों में द्वंद्व उभरने का प्रमुख कारण है। आशा करते हैं आपको ये क्वेश्चन का आंसर आता होगा, तो फटाक से मारिएगा। तो यहाँ पर पीढ़ियों का अंतर है या फिर अवसरों की प्रतिकूलता है, निराशा तथा निश्चयहायता है, या फिर किशोर अवस्था में स्वप्न दर्शन है। तो यहाँ पर द्वंद्व उभरने का जो प्रमुख कारण है दोस्तों, यहाँ पर बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, अवसरों की प्रतिकूलता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भैया ये बता दीजिएगा कि जब बच्चे को कोई नियम या सिद्धांत सिखाना हो तो अध्यापक प्रयोग क्या करेगा? आगमन विधि का प्रयोग करेगा, निगमन विधि का प्रयोग करेगा, या फिर विश्लेषण या कहानी कथन विधि। तो आपका राइट आंसर आपने सोच लिया है, आशा करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आगमन विधि। कोई जो है नियम या सिद्धांत सीखना होता है तो आगमन विधि का प्रयोग करते हैं। ठीक है, हमारी दोस्तों कोशिश ये है कि आपको एक सरकारी विद्यालय की चेयर मिले। हम चाहते हैं कि आप एक खुशहाल अध्यापक मिले जिससे बच्चों का स्तर सुधरे और आप वो कुर्सी जो है पाने के लिए बेताब होंगे, क्योंकि आप मेहनत कर रहे हैं, हमें आशा है, हमें भी आपसे मिलने का मौका मिलेगा, हमारी ये आशा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भूल भुलैया परीक्षण के लिए उपयुक्त आयु है। भूल भुलैया परीक्षण के लिए उपयुक्त आय, आयु जो है, एज है, वो तीसरा ऑप्शन जो है आपका क्या कहता है, दस से सोलह, छः से चौदह, एक से तीन वर्ष या पाँच से दस वर्ष। तो बताइएगा। तो तीसरे का ऑप्शन हो जाएगा डी भैया कि पाँच से दस वर्ष हो जाएगा। ये आप ये भी बताएँ कि तीस में हमारे कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। छोटी कक्षाओं में शिक्षक की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है। तो छोटी कक्षाओं में शिक्षक की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है आपको बताना है। पढ़ाने की उत्सुकता, धैर्य व दृढ़ता, शिक्षा विधियों का ज्ञान, मानक भाषा का ज्ञान। मैं कह रहा हूँ छोटी कक्षा में शिक्षक की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता। आशा करते हैं आपने क्वेश्चन आंसर सोच लिया होगा। तो चौथे का हो जाएगा बी, धैर्य व दृढ़ता। ठीक है, धैर्य और दृढ़ता एक शिक्षक का महत्वपूर्ण जो है विशेषता होनी चाहिए, जो जिससे बच्चों का स्तर सुधरे। नेक्स्ट है आपका, बालक में सामाजिक भावना का विकास जन्मजात होता है। आप इस कथन से क्या जो है समझते हैं या फिर सहमत हैं या फिर संभवतः सहमत हैं, असहमत हैं, कुछ सीमा तक सहमत हैं। कह रहा है बालक में सामाजिक भावना का विकास जन्मजात होता है। तो आपका पांचवें का आंसर जो हो जाएगा वो सी हो जाएगा, असहमत। बिल्कुल नहीं होता है, क्योंकि जन्मजात कहाँ से हो जाएगा भाई, जब तक वो सामाजिक नियमों के साथ में रहेगा नहीं तब तक कैसे होगा। ठीक है, छठा क्वेश्चन जो है दोस्तों यहाँ पर है कि भाई एक बालक को संतुलन, सुधरेपन और स्वच्छता का अनुपालन करता है तो यह कैसा सूचक है भाई ये बताइएगा। तो यहाँ पर जो है रुचि का, अभिवृत्ति का, प्रशंसा का या मूल्य का। तो एक बालक जो संतुलन, सुधरेपन और स्वच्छता का जो अनुपालन करता है वो प्रशंसा का जो पात्र होता है, क्योंकि यहाँ पर सारी चीज़ें इसके पात्र हैं, ठीक है। देखो आईक्यू बड़ा अच्छा होता है जिन बच्चों का, वो जो है इन CTET के प्रश्नों को आराम से हल कर लेंगे। यहाँ पर पूर्ण विश्वास है हमें। तीस नंबर में आप बताइए कितने क्वेश्चन सही किए हैं आपने। स्वभाव और प्राकृतिक से छोटे बच्चे होते हैं डरपोक तथा संकोची, निर्भीक तथा स्वतंत्र, शांत तथा सक्रिय या सक्रिय तथा जिज्ञासु। तो राइट आंसर यहाँ पर सोच लिया होगा आपने, आशा करते हैं। तो सात का डी हो जाएगा, सक्रिय तथा जिज्ञासु होते हैं स्वभाव और प्रकृति के बच्चे जो है। यहाँ पर ये तीनों ऑप्शन गलत हो जाएँगे, सक्रिय तथा जिज्ञासु। ये आईक्यू लेवल का क्वेश्चन था। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भैया, अनौपचारिक शिक्षा की व्यवस्था की गई है छः से ग्यारह वर्ष, नौ से चौदह या पंद्रह से पैंतीस या कोई भी सीमा नहीं। अनौपचारिक शिक्षा वो शिक्षा होती है जहाँ पर कोई विशेष स्थान या फिर पाठ्यक्रम की आवश्यकता नहीं होती है, ना ही समय के बद्ध जो है शिक्षा ग्रहण की जाती है, कोई भी ऐसा नहीं है, ना एज के हिसाब से की जाती है। तो यहाँ पर कोई भी आयु नहीं है, कभी भी शिक्षा ली जा सकती है। छात्रों में सामाजिक चेतना विकसित की जा सकती है अध्यापक के भाषण से, उनके साथ विचार विमर्श करने से, पसंदीदा पुस्तक पढ़ना पढ़ाने से या समाचार पत्रिका पढ़ाने से। छात्रों में सामाजिक चेतना कैसे विकसित की जा सकती है, डेवलप की जा सकती है दोस्तों, यहाँ पर आपको आंसर देना है। तो नौवें का जो आंसर है वो हो जाएगा आपका डी ऑप्शन, समाचार पत्रिका पढ़ाने से। कैसे सामाजिक चेतना, ठीक है, समाचार पत्रिका पढ़ाने से, जिससे जो है उनको उसके बारे में ज्ञान हो, ठीक है, कि क्या क्या हमारे जो है समाज में हो रहा है, कि कैसी चीज़ें जो है घटना हो रही है, है ना। लंबे और कठिन शब्दों का उच्चारण कर, करवाने के लिए आप ऐसे शब्द बार बार बुलवाएंगे, शब्दों को खंड बांटकर बुलवाएंगे, मिलते जुलते उच्चारण वाले शब्दों को पहले बुलवाएंगे या ए बी दोनों। तो यहाँ पर दसवें का आंसर आपको बताना है, तो दसवें का आंसर हो जाएगा डी ए बी दोनों। ऐसे शब्द बार बार बुलवाएंगे, जी हाँ बिल्कुल होता है, शब्दों को खंड में बांट कर बुलवाएंगे, बिल्कुल सर, ये I Q level का क्वेश्चन है आपके लिए। राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की देन है कोठारी आयोग, जो कमेटी थी, राधाकृष्णन आयोग है या फिर राष्ट्रीय शिक्षा नीति या मुदालियर आयोग। तो ग्यारहवां क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर ग्यारह का सी हो जाएगा राष्ट्रीय शिक्षा नीति, ठीक है। तो यहाँ पर राष्ट्रीय शिक्षा नीति यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। भाई ये बता दीजिए हमको कि माध्यमिक छात्रों के लिए स्वकेंद्र प्रशिक्षा प्रणाली उपयुक्त है क्योंकि विद्यालय से दूर नहीं जाना पड़ता है, नकल में सुविधा, अपने केंद्रों पर अनुशासन रहते हैं, दूसरे परीक्षा केंद्र पर छात्र निराश हो जाते हैं।
तो देखिए नकल में सुविधा कोई निगेटिव पॉइंट मत मारिएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको नहीं बिल्कुल शोभा देंगी। तो बारह का एक हो जाएगा कि विद्यालय से दूर नहीं जाना पड़ता है। स्वकेंद्र का मतलब होता है भाई जाना नहीं पड़ेगा, है ना। तो ये चीज़ें आपको हमेशा याद रखनी है, हमेशा पॉजिटिव में आंसर देना है आपको। व्याख्यान देते समय कोई उद्दंड छात्र बाधा उत्पन्न करता है तो आप क्या करेंगे? उसे दंडित करेंगे, कक्षा से बाहर निकाल देंगे, चुप रहने के लिए कहेंगे, धैर्यपूर्वक उसकी बातें सुनेंगे। तो आप बताइएगा कि क्या होगा। तो इसमें हमेशा तेरह का डी मारेंगे, क्योंकि भाई कोई भी स-, आ, हमें क्या करना है, हमें कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं मारना है जिससे जो है निगेटिव भाव जाता हो। तो यहाँ पर तीनों ऊपर गलत मार देंगे कि भाई कक्षा से बाहर नहीं निकाल सकते ना, नहीं तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। हमेशा पॉजिटिव में सोचेंगे। अध्यापक छात्रों के व्यक्तिगत विभेद को किस प्रकार सर्वोत्तम ढंग से जान सकता है? अध्यापक कैसे क्या कर रहा है? अध्यापक जो है कैसा अध्यापक होना चाहिए जो छात्रों के व्यक्तिगत विभेद को किस प्रकार सर्वोत्तम ढंग से जान सकता है? निबंध लिखवाकर, वाद विवाद प्रतियोगिता से, या परीक्षा परिणाम से, या मनोवैज्ञानिक परीक्षण से। तो आपको चौदह नंबर का ऑप्शन जो है आंसर देना है, चौदह का डी हो जाएगा यहाँ पर, मनोवैज्ञानिक परीक्षण से, ठीक है। दोस्तों अभी तक अगर लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर आप नए हैं तो आशा करते हैं आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा, क्योंकि आपसे कुछ नहीं जाएगा ना ही हमसे जाएगा। एक सब्सक्राइब जो है आपका यहाँ पर प्लेटफॉर्म पर जुड़ने का मौका मिलेगा, क्योंकि हमें भी आपसे कभी मौका मिल सकता है मिलने के लिए, ज़रूर आप मिलेंगे, क्योंकि हम आप जो है तभी मिल पाएंगे जब आप अध्यापक बन जाएंगे। यहाँ पर देखिएगा, किसी विधि में अध्ययनकर्ता बच्चों या माता पिता या अध्यापक से मिलकर विविध प्रश्न पूछता है। साक्षात्कार विधि, व्यक्तिगत विधि, व्यक्तित्व विधि, निरीक्षण विधि या प्रयोगात्मक विधि, ठीक है, या प्रैक्टिकल विधि इसको बोलते हैं। यहाँ पर जो है पंद्रहवें का ऑप्शन क्या होगा? पंद्रहवें का होगा कि भैया ए नंबर हो जाएगा यहाँ पर, ए नंबर साक्षात्कार विधि जो है इंटरव्यू। यहाँ पर कह रहा है कि किस विधि में विश्वसनीयता यानी जो है अधिक होती है। तो विश्वसनीयता जो है अधिक होती है संक्षिप्त प्रश्न जो है प्रशिक्षण में, वस्तुनिष्ठ परीक्षण में, या फिर इनमें से कोई नहीं। ए ऑप्शन आपका गायब है, तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, इसका जो है वस्तुनिष्ठ परीक्षण हो जाएगा। यहाँ पर विश्वसनीयता, विश्वसनीयता में वस्तुनिष्ठ परीक्षण जो है ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यहाँ पर चीज़ें सभी को अगर कोई भी वस्तुनिष्ठ प्रश्न दिए जाते हैं तो यहाँ पर जांचने में और उसकी विश्वसनीयता में भी जो है ज़्यादा हो जाती है, ठीक है ना। पारिवारिक शिक्षा का किस प्रकार का साधन है? अनौपचारिक है, औपचारिक, अनौपचारिक, औपचारिकेतर, या फिर इनमें से कोई नहीं। सत्रहवें का ऑप्शन आपको बताना है, तो सत्रहवें का हो जाएगा बी, अनौपचारिक। बालक को सामाजिक व्यवहार की शिक्षा दी जा सकती है पाठ्यक्रम द्वारा, विद्यालय में सामाजिक और सांस्कृतिक विधियों द्वारा, या अनुशासन प्रक्रिया द्वारा, या फिर कक्षा शिक्षण द्वारा। तो लगाइए ऑप्शन अठारह, अठारह का हो जाएगा बी, विद्यालय में सामाजिक और सांस्कृतिक गतिविधियों द्वारा, ठीक है। हमेशा अच्छा ऑप्शन लगाना है, पॉजिटिव ऑप्शन लगाना है। शिक्षा एक त्रिकोणीय प्रक्रिया है जो छात्र शिक्षक सामाजिक परिवेश है, छात्र शिक्षक पाठशाला है, छात्र शिक्षक ज्ञानार्जन है, या छात्र शिक्षक ज्ञान है। बताइएगा। उन्नीसवां हो जाएगा आपका ए ऑप्शन, छात्र शिक्षक और सामाजिक परिवेश। अध्यापक छात्रों में सामाजिक व नैतिक मूल्यों का संप्रेषण कर सकता है, मूल्यों पर भाषण देकर, दृश्य श्रव्य कार्यक्रम दिखाकर, पाठ्य सहगामी क्रियाओं की अधिकता से धार्मिक बातें बताकर, बताइएगा। बीसवें का जो ऑप्शन है आपका सी नंबर सही हो जाएगा, यानी पाठ्य सहगामी क्रियाओं की अधिकता से ही अध्यापक छात्रों में सामाजिक नैतिक मूल्यों को संप्रेषित कर सकता है। ठीक है, वीडियो को लाइक ज़रूर करें क्योंकि ये आपका अपना चैनल है, इसलिए जो है आशा करते हैं आपने लाइक कर दिया होगा। मनोविज्ञान की सबसे प्राचीनतम विधि कौन सी है? बहिर्दर्शन, प्रश्नावली, व्यक्ति इतिहास विधि या प्रायोगिक विधि। इक्कीस का हो जाएगा आपका ए, बहिर्दर्शन विधि। ठीक है, मनोविज्ञान की सबसे प्राचीन, नोट कर लीजिए कॉपी में। बाल्यावस्था में बच्चा सबसे अधिक रुचि किसमें रखता है? लेख, कहानी, निबंध, नाटक। बहुत नॉर्मल सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन है तो कहानी में, क्योंकि भाई आपसे रिलेटेड क्वेश्चन है, आप भी रहे होंगे बाल्यावस्था में कहानी में, है ना, तो कहानी भी आपने बहुत सुनी होगी। ज्ञाना ज्ञानात्मक विकास के साथ निम्न में से किसका नाम जुड़ा है? पेस्टालॉजी, मिलर, प्याजे, उपरोक्त सभी। तेईस का सी हो जाएगा प्याजे। ज्ञानात्मक काफ़ी बार पूछा गया है और फिर भी संभावना है पूछने की। निम्नलिखित में से जो है उदाहरण अधिगम को प्रदर्शित करता है। अब यहाँ पर दो ऑप्शन यहाँ पर दिए हैं, तो आपके जो होना चाहिए वो ऑप्शन यहाँ पर नहीं है। ठीक है, क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पर जो है टाइप होने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई है। तो चौबीसवां का ऑप्शन बताता हूँ, स्वादिष्ट भोजन देखकर मुँह मुँह से लार आना, ये पहला ऑप्शन है। चढ़ना, भागना एवं फेंकना तीन ले पाँच वर्ष की अवस्था में जो है। अब जो सी है आंसर जो है इसका, हाथ जोड़कर अध्यापक का अभिवादन करना। निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण अधिगम को प्रदर्शित करता है? ठीक है, अधिगम तो यहाँ पर कोई चीज़ नहीं है, अधिगम से रिलेटेड वही होगी जो छात्र और अध्यापक से संबंधित होगी, है ना। तो अध्यापक और छात्र के बीच में संबंध को दर्शाता था अधिगम। मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत आधारभूत जो विज्ञान है, साइंस है, वो क्या है, यानी कथन क्या है, किसका है? स्किनर ने कहा है, क्रोकरो ने, या फिर रूसो या मिलर? बताइएगा, बहुत पढ़ा है आपने, आशा करते हैं आप। तो यहाँ पर जो है पच्चीसवें का आंसर आपके हिसाब से क्या है? तो पच्चीसवें का जो आंसर है वो है ए, स्किनर ने। छोटे बच्चों की शिक्षा देना जरूरी है, परंतु उनके ऊपर किस प्रकार का बोझ अपेक्षित नहीं है? लिखने का बोझ, पढ़ने का बोझ, गृह कार्य का बोझ या फिर विद्यालय जाने का बोझ? तो बताएं आप। छब्बीसवां क्वेश्चन का आंसर राइट क्या होगा? तो सी हो जाएगा यहाँ पर गृह कार्य का बोझ। नॉर्मल सी बात है भैया। प्रभावी संप्रेषण संभव हो सकता है श्रोता के स्तर को जानकर, आपके उचित शब्द प्रयोग से, आपके विस्तृत ज्ञान से या फिर जोर से बोलकर। अब पॉजिटिव आंसर लगाइएगा आप। आशा करते हैं आपने 27 का आंसर सुन लिया होगा। तो 27 का आंसर जो है आपका क्या हो जाएगा बताएं? श्रोता के स्तर को जानकर इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नैतिक शिक्षा का उदा उत्तरदायित्व तो होना चाहिए स्कूल के ऊपर, समाज के ऊपर या अभिभावक के ऊपर या धर्म गुरु के ऊपर। ठीक है, तो यहाँ पर जो है 28 का जो आंसर है भैया वो हो जाएगा आपका ए, स्कूल के ऊपर। ठीक है, स्कूल के ऊपर।
अब यहाँ पर जो है उनतीसवां क्वेश्चन सुन लीजिएगा, मैं बोल रहा हूँ कि विद्यालय में खेलों के आयोजन का उद्देश्य होता है, ये था यहाँ पर क्वेश्चन लिखने के लिए, ठीक है। विद्यालयों के जो विद्यालयों में खेलों का आयोजन का उद्देश्य होता है छात्राओं छात्रों को किसी कार्य में लगाना, ठीक है, शरीर को हष्ट-पुष्ट बनाना ऑप्शन है, प्रतियोगी खेलों के लिए तैयारी कराना, बालक का सर्वांगीण विकास करना। तो उनतीस का डी, जहाँ पर ऐसा ऑप्शन मिल जाए कि भाई बालकों को जो है खेलों में क्यों लाया जाता है, उद्देश्य क्या होता है जिससे बालक का सर्वांगीण विकास हो, शारीरिक, मानसिक एवं जो है उसका बौद्धिक विकास। नेक्स्ट है आपका लास्ट क्वेश्चन है, विद्यालय के सभी कार्यक्रमों में भाग लेना चाहिए क्योंकि इससे सीखने का अवसर मिलता है, व्यक्तित्व का विकास होता है, आत्मविश्वास के विकास में सहायक मिल, सहायता मिलती है, या फिर ये सभी। तो भाई तीनों ऑप्शन पॉजिटिव में है तो सारी चीज़ें डी ऑप्शन में जा रही हैं, तो यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। लाइक करें दोस्तों, कैसा वीडियो लगा, कितने सही हुए हैं आपको यहाँ पर बताएं। तो दोस्तों जय हिंद, आशा करते हैं आपने क्वेश्चन सारे क्वेश्चन सही किए होंगे। तो ऐसे ही आप बने रहिएगा, वीडियो को जाते जाते लाइक करें, शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।